Hello everyone and a warm welcome to Achievers YouTube channel.
A very good morning guys, I hope you are doing well. स्वागत है सभी का Achievers YouTube channel पर। तो कैसे हो दोस्तों? मैं आशा करता हूँ कि शानदार तरीके से आप लोग अपने लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपने सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छी तरीके से रख रहे हो। दोस्तों, हर सुबह की तरह आज भी हम आपके लिए सबसे पहले और सबसे बेहतरीन प्रश्नों के संकलन के साथ महीना का पहला दिन यानी 1 अक्टूबर का Current Affairs लेकर आया हूँ, जो आने वाली परीक्षाओं के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि वीडियो को लास्ट तक देखें एवं अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपकी लाइक, शेयर और कमेंट हम लोगों को काफ़ी मोटिवेट करता है। एवं जो भी अभी चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले एवं रेगुलर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को भी दबा ले। तो बिना समय व्यर्थ किए बढ़ते अपने पहले प्रश्न की ओर। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व शाकाहारी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व शाकाहारी दिवस हर साल को 1 अक्टूबर को मनाया जाता है। यह जो 1 अक्टूबर शाकाहारी दिवस है वो ग्रह के चारों ओर प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यह 1977 में उत्तरी अमेरिका शाकाहारी समाज द्वारा स्थापित उत्सव का दिन है और 1978 में अंतर्राष्ट्रीय शाकाहारी संघ द्वारा समर्थन किया गया है। खुशी, करुणा और जीवन वृद्धि की संभावनाओं को बढ़ावा देने के लिए यह मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 1 अक्टूबर को विश्व शाकाहारी दिवस के रूप में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत और किस देश परियोजनाओं कार्यान्वयन की समीक्षा के लिए निगरानी समिति का गठन करेंगे? यानी भारत और किस देश के साथ में परियोजना को एक सुव्यवस्थित तरीके से चलाने के लिए निगरानी समिति गठन करेंगे। तो ये भारत और बांग्लादेश के साथ में ये समिति गठन हुआ है, जो कि भारत और बांग्लादेश के एक उच्च स्तरीय निगरानी समिति गठित करने पर सहमत हुए हैं, जो भारत के ऋण सहयोग से चलाई जा रही परियोजनाओं के कार्यान्वयन की प्रगति को नियमित समीक्षा करेंगे। समिति के अध्यक्ष बांग्लादेश के आर्थिक संबंध के प्रभाग सचिव और बांग्लादेश के भारत के उच्चायुक्त होंगे। ये था आपका ये जो समिति गठित हुआ था। अब बांग्लादेश का बात है तो उसे जुड़े फैक्ट देख लेते हैं। कैपिटल है ढाका और ऑफिशियल लैंग्वेज बंगाली है। प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद और प्रधानमंत्री पीएम यानी शेख हसीना है। करेंसी चलता टका और पार्लियामेंट को बोलते हैं जातीय संसद भवन। चलिए आप लोग कमेंट करना है कि भारत के राज्यों के साथ बांग्लादेश का कौन कौन मतलब राज्य बाउंड्री शेयर करता है। मतलब कहना है कि बांग्लादेश देश के साथ में भारत का कौन कौन सा राज्य बाउंड्री शेयर करता है, तो उसका आंसर आप लोगों को कमेंट में देना है। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि इसका आंसर कमेंट में जरूर दें। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस संघ की स्थापना 30 सितंबर को हुई थी? तो ये हरिजन सेवक संघ का स्थापना 30 सितंबर को हुई थी। अब देखते हैं हरिजन सेवक संघ क्या था और कैसे इसका स्थापना हुआ था और क्यों स्थापना हुआ था। तो गांधी जी 1932 में जब पुणे के एरवेडा जेल में अनशन पर थे, तब 30 सितंबर के दिन हरिजन सेवक संघ की स्थापना हुई थी। यह ऐतिहासिक घटना 1931 में लंदन में दूसरे गोलमेज सम्मेलन के बाद हुई। इस सम्मेलन में गांधी जी ने हिंदू समुदाय के वंचित वर्ग के लोगों को पृथक निर्वाचन समूह के रूप में अलग करने का विरोध किया था। जो भी लोग का पृथक चुनाव हो रहा था ना, जो भी अलग अलग समुदाय का, जो भी अलग अलग कम्युनिटी का पृथक चुनाव हो रहा था, तो इसके लिए यह विरोध के रूप में किया गया था। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज 4 की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? ये जो स्टार्टअप चैलेंज 4 है की शुरुआत किसके द्वारा किया गया है? तो ये राजनाथ सिंह के द्वारा ये startup defence India startup challenge 4 की शुरुआत किया गया है। रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने innovation for defence excellence ecosystem के आकाश के घेरे को विस्तार करने के उद्देश्य से की गई पहल के साथ आईडेक्स कार्यक्रम के दौरान defence India startup challenge disc 4 को लॉन्च किया है। तो ये राजनाथ सिंह के द्वारा डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज 4 का शुरुआत किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गुजरात सरकार ने जल क्षेत्र में किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? मतलब जल क्षेत्र मतलब कि जल की आपूर्ति वगैरह के लिए ये आपका हस्ताक्षर किया गया, तो किसके साथ किया गया है? डेनमार्क के साथ। और गुजरात, भारत के जो राज्य है गुजरात के साथ में और डेनमार्क के साथ में ये समझौता ज्ञापन हुआ है। और इस योजना के थ्रू क्या होगा, राज्य सरकार की शाखा गुजरात जल आपूर्ति और सीवेज बोर्ड की एक आभासी मंच माध्यम से डेनिश जल फोरम के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। तो ये था आप डेनमार्क के बारे में बात, और डेनमार्क के बारे में कल बात कर चुका हूँ। चलिए आप लोगों को कमेंट करना है कि डेनमार्क का कौन कौन सा नेबरिंग कंट्री मतलब नेबर कंट्री है। डेनमार्क का कैपिटल है आपका कोपेनहेगन, लेकिन इसका नेबर कंट्री मैं कल बताया था, उसका आंसर आप लोग को कमेंट में देना है। दो क्वेश्चन आप लोग के लिए हो गया है, तो दोनों क्वेश्चन को जैसे जब भी मैं क्वेश्चन पूछता हूँ ना, तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि एक ही कमेंट में सारा आंसर दीजिए। यानी पहला क्वेश्चन जो मैं पूछा उसका दीजिए, दूसरा क्वेश्चन मैं क्या पूछा उसको दीजिए। ये नहीं कि मतलब अलग अलग इंडिविजुअल मतलब अलग अलग कमेंट दे रहे हैं, ऐसे नहीं कीजिए। एक व्यक्ति एक ही कमेंट कीजिए, लेकिन उसी में सारा आंसर एक साथ कीजिए। तो ऐसे कीजिएगा तो मुझे देखने में सहूलियत होगा और उन लोगों का नाम भी यहाँ पे लाने में सहूलियत होगा। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, Film and television institute of India के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? शेखर कपूर जी को film and television institution of India के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। ये film and television institute 1960 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। इसका जो आपका हेडक्वार्टर्स है वो पुणे का महाराष्ट्र में है। तो ये था आपका film and television institute of India, जिसका अध्यक्ष के रूप में शेखर कपूर जी को नियुक्त किया गया है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक ने ग्राहक जागरूकता अभियान के लिए बॉलीवुड के किस मेगा स्टार को चुना है? तो ये अमिताभ बच्चन जी को भारतीय रिजर्व बैंक यानी RBI के द्वारा ग्राहक जागरूकता मतलब ग्राहक को जागरूक करने के लिए बॉलीवुड के मेगास्टार को चुना गया है। तो ये थे अमिताभ बच्चन जी को। और अब रिजर्व बैंक का बात है, RBI का बात है, तो RBI के जुड़े फैक्ट देते हैं। हेडक्वार्टर्स कहाँ है? मुंबई है। और ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा ब्रिटिश राज में इसका मतलब फॉन्ड किया गया था, मतलब स्टेब्लिश किया गया था। कब किया गया था? 1 अप्रैल 1935 में इसको स्टेब्लिश किया गया था। कहाँ किया गया था? कोलकाता में किया गया। इसको नेशनलाइज कब किया गया? नेशनलाइज यानी मतलब राष्ट्रीयकृत कब किया गया था? 1949 में इंदिरा गांधी के शासनकाल में इसको एकीकृत किया गया था। गवर्नर कौन अभी है? शक्तिकांत दास, जो कि आपके 25th governor है RBI के। तो ये RBI के बारे में फैक्ट हो गया। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाबरी मस्जिद विध्वंस मामले में लखनऊ की स्पेशल CBI court ने मामले पर फैसला सुनाते हुए सभी कितने आरोपी को बरी कर दिया है? तो कुल 32 आरोपी को लखनऊ स्पेशल CBI court ने मामले फैसला सुनाते हुए मतलब 32 आरोपी को बरी किया गया है। ये बस ये question exam point of view से बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको बिल्कुल ध्यान नहीं देना है। बस ये आपके लिए मतलब आपको अवेयरनेस के लिए बस क्या अभी बाबरी मस्जिद का जो विध्वंस हुआ था उसका जो सुनवाई हुआ है लखनऊ स्पेशल CBI court के द्वारा, बस इसके लिए जानने के लिए आपको दे दिया गया, इसको 32 आरोपियों को बरी किया गया है। तो ये उतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था नहीं। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। सोनू सूद को SDG special humanitarian action award से सम्मानित किया गया। यह अवार्ड किसके द्वारा दिया गया है? तो ये अवार्ड दिया गया है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा दिया गया है। और ये अवार्ड इनको मिलना ही चाहिए था, जितना इनका कार्य जितना सराहनीय रहा है, मतलब इनको मिलना ही चाहिए था, ये डिजर्व करते थे। जो भी लॉकडाउन में फंसे लोग थे, महाराष्ट्र में थे, उन लोगों को घर पहुंचाने का काम इन्होंने किया है। और जो भी लोग भूखे थे, जो नीडी लोग थे, जिन्हें भोजन की ज़रूरत थी, उन्हें वो हर लोग को पास पहुंचाए हैं और वो हर लोग के पास जाके खुद से मिले हैं। और मतलब इनके द्वारा बहुत ही अच्छे स्टेप्स लिए गए थे जिससे काफ़ी लोगों को मदद मिला है। तो सोनू सूद जी, आपको भगवान खूब सारी शक्ति दे ताकि आप ऐसे ऐसे कार्य करते रहें और लोगों का हेल्प करते रहिए। तो ये था आपका SDG special humanitarian action award से सम्मानित किया गया था सोनू सूद को, जो कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा दिया गया था ये अवार्ड। ठीक है, ये नाइन्थ क्वेश्चन था। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस देश के प्रधानमंत्री डिजिटल बिजनेस प्लान की घोषणा की है? तो ये ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री डिजिटल बिजनेस प्लान की घोषणा की है। और ये ऑस्ट्रेलिया का प्रधानमंत्री कौन है? स्कॉट मॉरिसन है। ठीक है, कैपिटल कहाँ है? कैनबरा है। लार्जेस्ट सिटी सिडनी है और अपर हाउस को सीनेट बोलते हैं। तो ये था आपका ऑस्ट्रेलिया के बारे में। ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट के बारे में और भी मैं कुछ फैक्ट्स बताऊंगा आपको, तो आप लोग बस सुनते रहना, काफ़ी मजा आने वाला है। लोअर हाउस क्या बोलते हैं? हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स। और करेंसी चलता क्या चलता है? Australian dollar. जो भी और फैक्ट्स है ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट के बारे में, not Australia country, सिर्फ कॉन्टिनेंट के बारे में जो फैक्ट्स है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। बस आप लोग थोड़ा सा संयम बना कर रहिएगा।
ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट को क्या बोलते हैं? प्यासी भूमि का महाद्वीप बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक भी ज्वालामुखी नहीं है, ये भी आपको याद रखना है कि ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट को ओसेनिया भी बोलते हैं, ये भी आप लोग पता होना चाहिए। उसके बाद यहाँ जो भी कुछ आपका डिजर्ट है उसके बारे में बता दूं आपको। ग्रेट विक्टोरिया डिजर्ट ये रहा आपको, ग्रेट सैंडी डिजर्ट ये रहा आपको, टनामी डिजर्ट रहा। उसके बाद से आपका और एक डिजर्ट है सिम्पसन डिजर्ट है, इधर सिम्पसन डिजर्ट ये रहा। उसके बाद यहाँ स्टुअर्ट स्टोनी डिजर्ट, ये कुल 5 डेजर्ट यहाँ पे है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट में। उसके बाद से यहाँ पे एक मर्रे नदी है, और मर्रे और डार्लिंग, ये दो नदी दोनों एक दूसरे के आसपास में है, जो कि ऑस्ट्रेलिया का मतलब जीवन का स्रोत है, पानी का स्रोत है, समझे। और जो मर्रे नदी है वो ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी नदी है, वहाँ हमेशा पानी रहता है। जैसे जिस तरीके से आप हमारे देश में गंगा नदी है ना, जहाँ हमेशा पानी रहता है, उसी तरीके से जो मर्रे नदी है वो ऑस्ट्रेलिया का गंगा नदी है, ये कह सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पे आपका ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है, ये आपको दिख रहा होगा ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। और जो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है इसका सबसे ऊंची चोटी जो है उसका नाम माउंट किसिस्को है, ठीक है। और ये जो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है वो 4th number पर सबसे लंबा पर्वत श्रृंखला है। यहाँ पे आपका ग्रेट बैरियर रीफ है, वो भी आप लोग को दिख रहा होगा। और ग्रेट बैरियर रीफ जो है दुनिया की सबसे लंबी या बड़ी मूंगे की द्वीप चट्टान है, मतलब यहाँ पे मूंगे का चट्टान मतलब बहुत सारा लोग है, ठीक है ना। तो ये था आपका ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में। उसके बाद से आपका इधर ऑस्ट्रेलिया का लगभग इधर वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, ये पार्ट में वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया है, इसमें आपका नॉर्दर्न टेरिटरी है, ये नॉर्दर्न टेरिटरी का भाग है, ये साउथर्न ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। उसके बाद से ये है क्वींसलैंड है, ये आपको दिख रहा होगा। फिर ये आपका है न्यू साउथ वेल्स, ये है न्यू साउथ वेल्स। तो ये आपका ऑस्ट्रेलिया का पार्ट है। तो मैं साफ कर देता हूँ, आपको फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये पर्थ है, ठीक है। और यहाँ पे आपका मेलबोर्न है, और मेलबोर्न से पर्थ के बीच में जो ट्रेन का रास्ता है, जो रेलवे लाइन बिछा हुआ है, उसको बोलते हैं ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेलवे, ठीक है। आपको पर्थ पता होगा, पर्थ में मैच होता है, जो लोग भी मैच से इंटरेस्टेड होंगे उनको पता होगा। मेलबोर्न में भी मैच होता है, ठीक है, कैनबरा में, सिडनी में भी मैच होता है, ठीक है ना। और ऑस्ट्रेलिया जो है उसका कैपिटल कहाँ है? कैनबरा है। ऑस्ट्रेलिया जो देश है उसका कैपिटल कहाँ है? कैनबरा है। और यहाँ पे आपका क्या तस्मानिया है, तस्मानिया और तस्मानिया से मेलबोर्न के बीच में जो स्ट्रेट है, जो तस्मानिया और ऑस्ट्रेलिया को जोड़ता है, वो स्ट्रेट का नाम है वास स्ट्रेट है, ठीक है, जो कि ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को दो भागों में जोड़ता है या दो भागों में बांटता है, ठीक है। ये था आपका ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट, ऑस्ट्रेलिया के बारे में। उसके बाद से यहाँ पे आपका इसी साइड में आपका न्यूजीलैंड है। और न्यूजीलैंड में जो न्यूजीलैंड जो है, न्यूजीलैंड में एक ऑस्ट्रेलिया की सबसे मतलब कॉन्टिनेंट, ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट की सबसे ऊंची चोटी है जो कि सदर्न आल्प्स में है और उसका नाम है माउंट कुक, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट का एक जो सदर्न आल्प्स है उसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम है माउंट कुक, आप लोग लिख लीजिएगा। उसके बाद से पूरब का जो ब्रिटेन है वो न्यूजीलैंड को कहते हैं, आप लोग सबको पता होगा, और पूरब का ग्रेट ब्रिटेन जापान को कहते हैं। ये था आपका ऑस्ट्रेलिया के बारे में फैक्ट्स। I hope आप लोग को अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा हो तो भैया वीडियो को लाइक कीजिए, इतना मेहनत मैं कर रहा हूँ तो आपका भी तो फर्ज बनता है वीडियो को लाइक करना, तो कर दीजिए ना। क्यों इतने लोग देख रहे हो, इतना कम लाइक क्यों करते हो? थोड़ा सा मेरा भी केयर कर लिया करो यार। चलिए कोई बात नहीं, जो कीजिए जैसा आपका मन है वो कीजिए, मैं तो आपसे रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गूगल इंडिया ने छोटे व्यवसाय के समर्थन के लिए कौन सा देशव्यापी अभियान चलाया है? तो इसका नाम मेक स्मॉल स्ट्रांग है, जो कि गूगल इंडिया के द्वारा जो भी छोटे व्यवसायी हैं, जो भी छोटे आपका बिजनेसमैन है, उनके समर्थन के लिए, उनके सहयोग के लिए ये देशव्यापी अभियान चलाया गया है, जिसका नाम मेक स्मॉल स्ट्रांग, मतलब मेक स्मॉल स्ट्रांग मतलब छोटा बनाओ लेकिन स्ट्रांग बनाओ। तो ये आपका गूगल इंडिया के द्वारा ये आपका मतलब अभियान चलाया गया है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, कुवैत के शीर्ष राजनयिक व शासक का हाल ही में अमेरिका में एक अस्पताल में निधन हो गया, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम शेख सबा अल अहमद है, जो कि कुवैत के शीर्ष राजनयिक व शासक थे, जिनका निधन अमेरिका के अस्पताल में हो गया, शेख सबा अल अहमद। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने कोविड-19 से प्रभावित बच्चों को परामर्श देने के लिए किस हेल्पलाइन की शुरुआत की है? तो इस हेल्पलाइन का नाम संवेदना है, जो कि राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा कोविड-19 से प्रभावित बच्चों को परामर्श देने के लिए ये हेल्पलाइन शुरुआत किया गया, हेल्पलाइन शुरुआत किया गया, ठीक है। ये था आपका संवेदना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा लॉन्च किया गया पुस्तक अ बुके ऑफ फ्लावर का लेखक कौन है? तो अ बुके ऑफ फ्लावर का लेखक कृष्णा सक्सेना जी है, जो कि राजनाथ सिंह के द्वारा यह पुस्तक लॉन्च किया गया है। ये आपके कृष्णा सक्सेना जी हैं, ठीक है, और ये आपके राजनाथ सिंह जी हैं, जो कि अ बुके ऑफ फ्लावर को लॉन्च किया गया राजनाथ सिंह के द्वारा, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, विदेश मामलों की संसदीय समिति का सदस्य हाल ही में किसे चुना गया है? तो हरसिमरत कौर बादल जी को विदेशी मामलों के संसदीय समिति के सदस्य के रूप में चुना गया है। चलिए आप लोग कमेंट में ये आंसर दीजिए कि हरसिमरत कौर बादल जी अभी किस पद से इस्तीफा दिए थे, उसके बाद इन्हें चुना गया है, तो ये इसके पहले वो कौन से पद पे थे? तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट में देना है। कितने क्वेश्चन मैं पूछ लिया हूँ अभी तक? मैं 3 क्वेश्चन पूछा हूँ या 3 या 4 जो भी पूछा हूँ, उसका आंसर आप लोगों को कमेंट में ज़रूर देना और सीक्वेंस वाइज सबको देना है, ये नहीं कि अलग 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 सब दें, अलग नहीं देना है, सबको एक क्वेश्चन में, सबको एक कमेंट में देना है, ठीक है।
अब मूव करते हैं question of the last day, जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट में देना था। क्वेश्चन है, who has appointed as the new chairman of Press Trust of India. तो ये अभिक सरकार जी को प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के न्यू चेयरमैन के रूप में अपॉइंट किया गया है, जिसका आंसर ब्यूटी सिंह जी ने काफ़ी अच्छी तरीके से दिया था। ब्यूटी जी, इसी तरीके से आप हर दिन आशा देते रहिए, भगवान आपको खूब सारा शक्ति दे, आप खूब सारा तरक्की करें और अपने गोल को जल्दी से जल्दी अचीव करें, ताकि आपसे हम लोग भी काफ़ी आपके खुशी से खुश हों। तो इसका मैं कुछ भी और भी क्वेश्चन पूछा था, जैसे आपका था लेजिस्लेटिव काउंसिल के बारे में, जो कि 6 स्टेट में है, उत्तर प्रदेश में है, महाराष्ट्र में है, बिहार में है, कर्नाटका में है, आंध्र प्रदेश में है, तो ये और तेलंगाना में, तो इसका भी आंसर इन्होंने दिया था। उसके बाद से मैं पूछा था आपका WHO का चेयरमैन कौन है, तो टेड्रोस अधनॉम है। इसके बाद ये भी क्वेश्चन का अच्छा आंसर दिया था। उसके बाद मैं जो क्वेश्चन था आपका अभिक सरकार के बारे में, तो ये भी आंसर इन्होंने अच्छी तरीके से दिया है। हर दिन आप आंसर देते रहिए ब्यूटी सिंह जी इसी तरीके से, और जो भी लोग नहीं दे रहे हैं कमेंट में आंसर, वो लोग भी दीजिए, मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा आपका नाम पुकारने में। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है यार, प्लीज़ आंसर दिया कीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन the last day, जिसका आंसर आप लोग को कमेंट में देना है। क्वेश्चन क्या है, which nation will be hosting Quad meet, यानी क्वाड मीट को कौन से नेशन होस्ट करेगा? यूएस करेगा, इंडिया करेगा, ऑस्ट्रेलिया करेगा, जापान करेगा। तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट में देना है। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है, जो जो क्वेश्चन मैं पूछा हूँ सारा का आंसर आप लोग कमेंट में एक जगह पे दीजिए, अलग अलग नहीं, एक जगह पे दीजिए, ठीक है। यदि आप जीके, जीएस या स्टैटिक के कोई भी विषय का फ्री स्टडी मटेरियल पढ़ना चाहते हैं तो हमारे Website पर ज़रूर विजिट करें, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही साथ जीके, जीएस, Current Affairs की डेली क्यूज़ के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। आज के पीडीएफ के लिए हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करें, इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप लोग पढ़ते रहें, घर पे रहें, सुरक्षित रहें और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें और इसे अपने सगे संबंधियों दोस्तों में शेयर करें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले दिन। जय हिंद।